कहानी की शुरुआत में एक लड़के को दिखाया जाता है जो अपने उड़न खटोले पर सेल्विन सेक्ट के पैलेस की ओर जा रहा था और असल में वो सेल्विन सेक्ट का बेस्ट किलर जियान होता है, जिसका वेपन फ्लाइंग स्वॉर्ड है। वो अभी अपने मास्टर बाइली के पास स्पिरिट बॉल लेकर आया हुआ था, जिसका मास्टर कहता है कि दाएं सिटी में एक स्मॉल सेक्ट है और हमारे खिलाफ वहाँ पर कुछ हुआ है, इसलिए तुम उन सभी को मार दो और इस पर अपने साथ होनसेंग को भी ले जाओ। यह सुनकर जियान अब दाएं सिटी में आ जाता है, जहाँ पर वो होनसेंग के साथ में मिलकर पूरे शहर को बर्बाद कर देता है। लेकिन इसके दौरान वो एक निहत्थे माँ बेटे को छोड़ देते हैं और फिर रिलैक्स होकर एक दूसरे से बातें करने लगते हैं, जिसके दौरान उन दोनों को देख ऐसा लग रहा था कि उनकी बॉन्डिंग काफी अच्छी है। लेकिन शहर से निकलते समय सेलेस्टियल सोल उन पर हमला कर देता है, जिसे देख जियान भी तुरंत उसका सामना करता है। लेकिन अब जाइंट मॉन्स्टर स्नेक भी उस पर हमला कर देता है, जिसके मुंह से ओरोची नाम की एक लड़की बाहर आती है और वो स्नेक को वेपन के रूप में इस्तेमाल करती है। तभी जियान उससे पूछता है कि क्या तुम्हें मेरे गॉडफादर ने भेजा है, जिस पर ओरोची भी हाँ बोलती है और कहती है कि तुम बहुत अच्छे हो, इसलिए तुमने उस माँ बेटे को छोड़ दिया और ये बात मास्टर को पहले से ही पता थी, इसलिए उन्होंने तुम्हें मारने के लिए मुझे यहाँ पर भेजा है। इसके बाद मोंक भी वहाँ पर आकर एक पंच जमीन पर मारता है, जिसे देख जियान भी अपनी तलवार से शील्ड बनाता है। लेकिन मोंक के पंच में इतनी ताकत होती है कि वो शील्ड टूट जाता है और जियान यहाँ से दूर जाकर गिरता है। इसके बाद वो उन पर स्वॉर्ड से हमला करने की कोशिश करता है, इसलिए मोंक एक मजबूत शील्ड बना देता है जो कि जियान से नहीं टूट पाता। तभी सेल्विन सेक्ट का केमिस्ट भी यहाँ पर आ जाता है और मास्टर बाइली के सारे गुंडे एक साथ जियान के ऊपर हमला कर देते हैं। यह देख जियान भी उनका सामना करने के लिए रेडी हो जाता है और वो भले ही सेल्विन सेक्ट का सबसे ताकतवर और खूंखार किलर है, लेकिन तभी इसी वक्त उसे एक बड़ा सा धोखा मिलता है, क्योंकि वो होनसिंग को बचाने की कोशिश कर रहा था, जबकि वही उस पर पीछे से हमला कर देती है। इसलिए वो आंखों में आंसू लेकर उससे पूछता है कि उसने ऐसा क्यों किया, जिस पर होनसिंग कहती है कि इस दुनिया में सब कुछ मास्टर ही डिसाइड करते हैं, इसलिए हम उनसे किसी भी जगह पर नहीं बच पाएंगे। तभी जियान वहां पर एक ब्लास्ट करके उसके स्मोक में गायब हो जाता है और वो जख्मी हालत में एक नदी में गिरा होता है, जहां पर उससे उसका स्वॉर्ड केस भी खो गया था। अगले सीन में हम देखते हैं कि जीयू नाम की एक लड़की पेड़ के ऊपर बैठकर फल खा रही थी और तभी उसकी नजर बेहोश पड़े जियान पर जाती है, जो कि अभी भी जिंदा होता है। इसलिए जूही उसे अपने घर ले जाती है, जहां उसके फादर जियान के जख्मों पर दवाई लगाते हैं। तभी जियान बेहोशी में जूही का हाथ पकड़ लेता है और होनसिंग का नाम लेने लगता है, जिस बात से जूही घबरा जाती है। अब होश में आने पर जियान जीयू के घर से भागने की कोशिश करता है, लेकिन जीयू उसे समझाती है कि हम तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे और इंजरी को पूरी तरह से ठीक होने के लिए तुम्हें थोड़ा और आराम करना होगा।
इसीलिए वो उसे रूम के अंदर ले जाती है और जियान पूछता है कि तुमने मुझे क्यों बचाया, जिस पर जियू पूछती है कि तुम्हारा नाम क्या है, लेकिन जियान उसे अपना नाम नहीं बताता, इसलिए जियू गुस्सा होकर रूम से चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ होन सिंह और बाकी सभी मास्टर बाइली के सामने खड़े होते हैं, जबकि मास्टर जियान के जिंदा बच जाने से बहुत गुस्से में था और वो होन सिंह से कहता है कि तुमने केवल उसका हाथ काटा, इसलिए कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम उससे प्यार करने लगी हो। इसके बाद वो इनसे कहता है कि तुम सभी दोबारा जाओ और इस बार उसे मारकर ही वापस आना। वहीं दूसरी तरफ जियू जियान को मार्केट में ले आती है और उसके पास में एक प्याला रख देती है, क्योंकि वो चाह रही थी कि जियान भीख मांगकर अपना गुजारा करे। लेकिन तभी इसी वक्त वहाँ पर कुछ बदमाश लोग आ जाते हैं और उसके चीफ के पास में स्वॉर्ड केस भी होता है। वो जियान के पास में आकर उसका मजाक उड़ा रहा होता है, इसलिए जियू हवा से भी तेज स्पीड में उनके पैंट खोल देती है और जियान को अपने साथ लेकर वहाँ से भाग जाती है। लेकिन बारिश के वजह से वो दोनों एक जगह पर खड़े हो जाते हैं, जहाँ पर जियान अपना हाथ खोने की वजह से काफी निराश था और वो जियू पर इल्जाम लगाता है कि तुमने ही मार्केट में ऐसा सिचुएशन क्रिएट कर दिया और इसके अलावा मैं तो अब यूजलेस भी हो चुका हूँ, लेकिन इन सब के बावजूद भी तुमने मुझे क्यों बचाया। तब जियू कहती है कि मुझे नहीं पता तुम्हारे साथ में क्या हुआ है, लेकिन मुझ पर यकीन करो मैं तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगी। अगले सीन में जियू अपने भाई हाओ सियांग पर पढ़ाई ना करने की वजह से गुस्सा करती है और उसे एक थप्पड़ भी मार देती है, लेकिन अब उसे नाराज देख जियू भी उदास हो गई थी। तभी जियान उसकी एक तस्वीर लेकर उसके पास में आता है जिसमें मोस्ट फेमस फीमेल थीफ लिखा हुआ था। वो जियू से जान बचाने के लिए थैंक यू कहता है। तब जियू कहती है कि मैंने आज अपने भाई पर बहुत ज्यादा गुस्सा किया, लेकिन मैं चाहती हूँ कि मेरे सिबलिंग्स मुझ जैसी चोरी वाली जिंदगी ना गुजारें। और फिर वो उससे पूछती है कि तुम इसके पहले क्या करते थे, जिस पर जियान कहता है कि मैं इसके बारे में बाद में बताऊंगा। तभी पता चलता है कि हाओ सियांग को उसी गुंडे ने किडनैप कर लिया है जिसने कि जियान और जियू को परेशान किया था। अब यह सुनकर जियू अपने भाई को बचाने जाती है, लेकिन वो उसे अपने जाल में पकड़ लेता है। तभी जियान उसके सारे गुंडों को चुन चुन के मार देता है और अपने स्वॉर्ड का यूज करके उनके चीफ को नंगा कर देता है, जिसे देख बाकी सभी वहाँ से भाग जाते हैं। लेकिन असल में वो अपने आप से हार गया था, इसलिए वो उस गुंडे को स्वॉर्ड केस भी दे देता है, जबकि जियू और उसका भाई जियान को देख हैरान थे। इसके बाद हाओ सियांग अपने फादर को जियान के पावर के बारे में बताता है और जियू के पेरेंट्स समझ जाते हैं कि जियान असल में सेल्विन सेक्ट का मेंबर है, इसलिए जियू की मदर जियान को उनसे दूर जाने के लिए कहती है ताकि मास्टर बाइली के लोग इनको कोई नुकसान ना पहुंचाएं। लेकिन जियू अपने पेरेंट्स के इस फैसले से खुश नहीं होती क्योंकि वो जियान से काफी अटैच हो गई थी, इसलिए वो रोते हुए उसे रुक जाने के लिए कहती है। लेकिन इस पर जियान कहता है कि मैं जाने के लिए ही यहाँ पर आया था और फिर दोनों एक दूसरे के गले लगकर रोने लगते हैं। फिर जियू कहती है कि मैं तुम्हें मिस करूंगी और जियान कहता है कि मैं भी।
वहीं दूसरी तरफ ओरोची मार्केट के गुंडे को सेड्यूस करके उससे जियान का स्वॉर्ड केस ले लेती है और होनसेंग भी उससे जियान का लोकेशन पता कर लेती है। अगले दिन जियान जियू के फादर के कपड़े पहनकर बाहर निकलता है, जिसे देख जियू की मदर अपने हस्बैंड को इमेजिन करने लगती है और फिर बेहोश हो जाती है। इसके बाद जियान सबके लिए खाना बनाता है और जियू की मदर को उसका बनाया हुआ खाना बहुत पसंद आता है, इसलिए वो उसे अपने घर का कुक बना देती है। और इस बात से जियू भी बहुत ज्यादा खुश हो गई थी क्योंकि फाइनली जियान अब उसके घर में ही रहेगा। तभी जियू के फादर उसकी मदर से पूछते हैं कि तुमने उसे रहने की इजाजत क्यों दे दी, जिस पर वो कहती है कि जियान ने वह ड्रेस पहनकर तुम्हारा याद दिला दिया, इसलिए मैं अब चाहती हूँ कि जुई जियान से शादी कर ले। जिसके बाद जियू के फादर कहते हैं कि वो दोनों भी यही चाहते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि जियान और जुई मार्केट में घूम रहे थे, लेकिन तभी ओरोची और होनसेंग जियू को बेहोश करके किडनैप कर लेती हैं, जबकि मोंग, सेलेस्टियल सोल और केमिस जियान से फाइट करने लगते हैं। लेकिन इसके बाद भी जियान उन सबके ऊपर भारी पड़ रहा था और वो जमीन के अंदर से बहुत सारे तलवार निकाल कर उनके ऊपर अटैक कर देता है, जिसे देख मोंक एक शील्ड बनाने की कोशिश करता है, लेकिन अब जियान उस पर बहुत ही पावरफुल स्वॉर्ड अटैक करता है, जिसकी वजह से वो शील्ड टूट जाती है और वो तीनों मारे जाते हैं। इसके बाद वो तुरंत होनसेंग के पीछे भी जाता है, लेकिन सबसे पहले वो जुई को अपने कंधे पर लटकाता है और फिर अपने स्वॉर्ड के से खुद को और जियू को उनके अटैक से बचाता है। तभी इसी बीच होनसेंग को जियान के ऊपर दया आ जाती है और वो उसे जाने के लिए कहती है, लेकिन ओरोची ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहती थी, इसीलिए वो अपने जायंट स्नेक के अवतार में आ जाती है। लेकिन तभी वहाँ पर जियू का पालतू जायंट बर्ड भी आ जाता है, जिसके बाद जियू जियान से कहती है कि तुम यहाँ से चलो क्योंकि हमारा जायंट बर्ड इन सबको संभाल लेगा। इसके बाद जायंट बर्ड ओरोची को अपने पैरों के नीचे कुचल देता है। इधर जियान और जियू भी कुछ देर के बाद अपने घर पहुंचते हैं, लेकिन वहां पर मास्टर बाइलिंग उनके सिबलिंग्स के साथ में खेल रहा होता है, जिसे देख जियान तुरंत ही उसके ऊपर हमला करता है और मास्टर भी उसके हमले को बेकार कर देता है। फिर मास्टर बाइली कहता है, क्या तुम जानते हो कि मैं तुम्हें क्यों मारना चाहता हूँ? क्योंकि असल में मैं सेल्विन मैजिक प्रैक्टिस कर रहा हूँ, जो कि इमोशंस और डिजायर को पूरी तरह से खत्म कर देती है और तुम्हारे अंदर वो अच्छाई है जो मेरी सारी मेहनत को बर्बाद कर देगी, क्योंकि मैं तुम्हें सच में अपना बेटा समझने लगा था, लेकिन मैं नहीं चाहता कि मेरे अंदर कोई भी इमोशन हो। यह सुनकर जियान उसके ऊपर हमला कर देता है, लेकिन फिर भी वो मास्टर के सामने नहीं टिक पाता और मास्टर उसे मारने वाला होता है। लेकिन इसी वक्त जियू के फादर आकर उसे बचा लेते हैं और फिर जियू के पेरेंट्स एक साथ में मास्टर के ऊपर अटैक कर देते हैं, जिससे कि वहाँ पर एक बहुत बड़ा तूफान आ जाता है। लेकिन इसी वक्त हम देखते हैं कि जियू के पेरेंट्स यंग हैं। अब उनको देख मास्टर भी कहता है कि तुम तो यूनफेई और किनचेंग हो, जिसके बाद जियू के पेरेंट्स मास्टर के ऊपर हमला कर देते हैं, जिसकी वजह से मास्टर घायल होकर वहां से चला जाता है और फिर कहता है कि मैं दोबारा वापस आऊंगा।
अब जियू के पेरेंट्स वापस अपने पुराने वाले रूप में आ जाते हैं, लेकिन इस वक्त जियान बुरी तरह से जख्मी होता है, जिस वजह से जियू बहुत ही उदास हो गई थी। इसके अलावा उसके मन में कई सवाल भी होते हैं, इसलिए वो अपने पेरेंट्स से पूछती है कि आखिर आप लोग कौन हो। तब उसकी मदर किनचेंग बताती है कि वो तियान सियान सेक्ट की नेक्स्ट हेवनली लेडी होने वाली थी, जिसके लिए वो बहुत समय से मेंटल कल्टीवेशन प्रैक्टिस कर रही थी, लेकिन उसे इसे सीखने की बहुत ही ज्यादा जल्दी थी, इसलिए उसने इसका बहुत ज्यादा प्रैक्टिस किया और पागल होकर असुरा बन गई, जिसके दौरान उसने एक फैमिली का खून भी कर दिया था। इसलिए तियान सियान सेक्ट ने उसे मौत की सजा सुनाई, जिसके बाद जियू के फादर ने अपने माउंट साओ सेक्ट के खिलाफ जाकर उसको बचा लिया था, लेकिन कोई भी उसको बचाने के लिए राजी नहीं था, इसलिए उसने अपने स्वॉर्ड पावर से सबको जख्मी कर दिया और इस तरह से वो दोनों यहाँ पर आ गए। फिर जियू के फादर यून फेई कहते हैं कि 20 साल से हम उनसे बचते आए हैं, लेकिन अब हम मास्टर बाइली के वजह से पकड़े जा सकते हैं, इसलिए हमें अब किसी दूसरी जगह पर जाना होगा। इसके बाद वे लोग यहाँ से जाने के लिए बोट की तरफ निकलते हैं। तभी वहाँ पहुँचने पर वो देखते हैं कि माउंट साउथ सेक्ट के मेंबर उन्हें मारने के लिए आ गए हैं, इसलिए यूनफेई अपने स्वॉर्ड पावर से समुद्र की लहर को उठा देता है और इसकी वजह से सभी उसमें डूब जाते हैं और जियू की फैमिली वहाँ से निकल जाती है। लेकिन स्वॉर्ड पावर को यूज करने की वजह से यूनफेई जख्मी हो गया था और अभी भी माउंट साउथ सेक्ट के लोग उनका पीछा कर रहे थे, इसलिए जुई कहती है कि इनको मैं संभालती हूँ और आप लोग यहाँ से चले जाइए। इसके बाद वो उन सभी के साथ में फाइट करने लगती है, लेकिन तभी मास्टर बाइली भी वहाँ पर आ जाता है और वो उसके ऊपर भी हमला करने की कोशिश करती है, लेकिन मास्टर उसके अटैक से बचते हुए उसके एज के बारे में सवाल करता है और उसके मन में ये बात डाल देता है कि वो यूनफेई और किनचेंग की बेटी नहीं है, जबकि असल में वो जियांग जुआंग डिस्ट्रिक्ट के तबाही की इकलौती सर्वाइवर है, जिसे किनचेंग ने अपने मदहोशी में बर्बाद कर दिया था। यह कहकर मास्टर यहाँ से चला जाता है। इसलिए यह सवाल जियू अब किनचेंग से पूछती है, जिसके बाद वो उसे बता देती है कि यह सच है और यह सुनकर जियू उसके सीने पर चाकू रख देती है और उसके आंखों से आंसू भी गिर रहे थे। तभी अचानक से मास्टर बाइली उन दोनों के ऊपर हमला कर देता है, जिसमें जियू को बचाते हुए उसकी मदर के सीने में चाकू लग जाता है। इसलिए किनचेंग मास्टर को रोकने की अपनी पूरी कोशिश करती है, लेकिन फिर भी वो मास्टर को नहीं रोक पाती, जिसके बाद मास्टर जियू के सिबलिंग्स और जियान को मारने वाला होता है, लेकिन तभी जियान को होश आ जाता है और वो मास्टर के आंख में एक नुकीला स्टिक मार देता है, जिसकी वजह से उसकी एक आंख फूट जाती है और जाइंट बर्ड उन सबको लेकर वहां से चला जाता है। लेकिन इस वक्त जियू की मदर अपनी आखिरी सांसें ले रही थी, इसलिए जियू बहुत ही ज्यादा रो रही होती है और आखिरकार किनचेंग की मौत हो जाती है, जबकि मास्टर जियू को कैद कर लेता है। लेकिन इसके बाद यूनफेई अपने सारे पावर जियान को दे देता है, जिससे कि वो बाइली को हरा सके।
इसके बाद जियान भी बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करता है और बाइली से फाइट करने के लिए रेडी होता है। यूनफेई उसे मोटिवेट करता है कि तुम्हारी एज के हिसाब से तुम मुझसे भी ज्यादा बेटर हो। इसके बाद जियान जियू के सिबलिंग्स को उनके घर पहुंचाकर जियू को बचाने चला जाता है और फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि जियान मास्टर बाइली के पैलेस में आ चुका है, जहां पर सबसे पहले उसका सामना बाइली की सेना से होती है और वो उसकी सेना की सारी तलवारें खींच लेता है और उन्हीं से उन सबको मार भी देता है। जियान अब बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो चुका था। वो मास्टर बाइली के पास में आता है और वहाँ पर जियू को देख इमोशनल हो जाता है। तभी मास्टर बाइली उसके ऊपर हमला करने की कोशिश करता है और इसके दौरान वो उसके ऊपर भारी पड़ते हुए नजर आ रहा था। तभी जियान अपनी पूरी ताकत से स्वॉर्ड अटैक करता है और फिर बाइली भी अपने डार्क स्पिरिट का जाइंट हैंड अटैक करता है, लेकिन इसके बाद भी जियान का पावरफुल अटैक सीधे बाइली के पेट को चीर देता है और हम देखते हैं कि बाइली अभी भी हंस रहा था, जिसे देख जियान पूरी तरह से कंफ्यूज हो जाता है। तभी बाइली कहता है कि मेरे सेल्विन मैजिक पावर की प्रैक्टिस में इसी स्वॉर्ड की कमी थी जो कि अब पूरी हो चुकी है। इसके बाद वो गॉड ऑफ सेल्विन मैजिक को पुकारता है। यह देख जियान उसके ऊपर अपने हजारों तलवार से अटैक कर देता है, लेकिन अब उसके सेल्विन मैजिक का स्टोन गार्ड उसे रोक लेता है, जिसे देख जियान अपने सारे स्पेल को यूज कर देता है, लेकिन अभी भी उसे कुछ नहीं हुआ था क्योंकि वो सेल्विन मैजिक को पाने के बाद बहुत ही ज्यादा पावरफुल हो गया होता है। इसके बाद बाइली पूरे पैलेस को अपना वेपन बना लेता है, जिससे कि यह पैलेस टूटने लगती है। इसलिए जियान और जियो जाइंट बर्ड के ऊपर बैठकर वहां से निकल जाते हैं, लेकिन मास्टर बाइली पैलेस को अपना जाइंट हैंड बना लेता है, जिससे कि वो जियान को पकड़ना चाहता था। इसलिए जियान अपने सारे फ्लाइंग स्वॉर्ड को एक साथ मंगाता है और उसके ऊपर हमला कर देता है। अब इसकी वजह से बाइली का जाइंट हैंड चकनाचूर हो जाता है, लेकिन बाइली को अभी भी कुछ नहीं हुआ था और वो कहता है कि तुमको इससे भी अच्छी मूव की जरूरत है। इस पर जियान कहता है कि अगर मेरे पास में स्ट्रॉन्ग माइंड हो तो फिर मैं अनलिमिटेड स्वॉर्ड को यूज कर सकता हूँ, इसलिए आज मैं तुम जैसे शैतान को मारने के लिए इस इनफाइनाइट पावर का यूज करूंगा। और इसके बाद वहाँ पर बहुत सारे तलवार आसमान से और जमीन से आ जाते हैं। अब ये सभी जाइंट स्वॉर्ड एक साथ मिलकर एक जाइंट हेवनली स्वॉर्ड बनाते हैं, जिससे कि हेवनली गेट खुल जाती है। यह देख बाइली को यकीन नहीं होता कि हेवनली गेट कैसे खुल गया, जिसके बाद उसी हेवनली स्वॉर्ड से बाइली मारा जाता है। अब हम देखते हैं कि जियान को हेवन में जाकर इमोर्टल बनने का मौका मिलता है, लेकिन असल में वो जियू के साथ में रहना चाहता है और इसलिए वे दोनों जाइंट बर्ड के ऊपर बैठकर वहां से निकल जाते हैं। जिसके बाद यह मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। लेकिन अगर आपने पिछली वीडियो मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पर भी सेट कर देना।